नमस्कार, मैं विनोद वैष्णव और आप देख रहे हैं NEWS21TV एवं पॉजिटिव न्यूज़। आज मौजूद है वार्ड नंबर 6 जिला परिषद फरीदाबाद से पार्षद पद की प्रबल एवं संभावित उम्मीदवार भाजपा से हो सकती है रचना राजू पन्हेड़ा। देखिए, शिक्षित महिला है, स्कूल चलाती है, अनेकों हजारों बच्चों को शिक्षा के माध्यम से उनका उज्जवल भविष्य बनाने का काम किया। अब इन्होंने ठाना है कि वार्ड नंबर 6 का विकास समुचित तरीके से कराना है और कैसे कराएंगे अब हम इससे जानते हैं। जी मैडम।
नमस्कार। जी हाँ, मैं भाजपा की तरफ से अपना चुनाव लड़ूंगी।
जी।
और जिस प्रकार से जो हमारी भाजपा पार्टी है, विकास के क्षेत्र में अपने सभी देशवासियों को एक साथ इकट्ठा लेकर सामूहिक कार्य करने में अपना एक संकट बना, संगठन बनाकर चलकर कार्य करती है, मैं भी उन्हीं के पद चिन्हों पर चलकर कार्य करूंगी। और हमारे जो कृष्ण पाल गुर्जर जी मंत्री जी हैं, वो हमेशा सभी के सामाजिक कार्यों में योगदान देते हैं, सबके साथ मिलजुल कर रहते हैं और अपने देश के विकास के हर कार्य के लिए आगे रहते हैं। मैं भी उनसे शिक्षा लेकर उन्हीं के तरह ही अपने देश को, अपने गांव को, अपने वार्ड वासियों को एक साथ एकत्रित करके सारे विकास के कार्य करूंगी।
मैडम, एक सवाल आपसे कि किस तरीके से कोई ऐसा कोई उदाहरण आप पेश कर सकते हैं कि आप सबको साथ लेकर के चल सकती हैं? अगर मैं आपके घर की बात करूं, सामाजिक तौर की बात है, हालांकि व्यक्तिगत बात आपसे नहीं पूछ सकता, अगर आप बताना चाहें फिर भी तो।
आ, आ, सर देखो, सामाजिक तौर पे मैं आपको बताती हूँ कि एक स्कूल में कार्य करना भी एक सामाजिक कार्य है। स्कूल में आ, सारे इतने एक हज़ार जो बच्चे हैं, टीचर्स हैं, सबको मैं मिलकर एक साथ कार्य कराती हूँ, अपने स्कूल की भी प्रोग्रेस करके रखती हूँ। इसी हिसाब से अगर सामाजिक परिवार के अंदर जाएं तो मेरे परिवार में कम से कम चालीस सदस्य हैं, जिसमें हम लोग चार देवरानी जिठानी हैं, तीन हमारी बहुएं भी हैं। हम सब मिलकर एक ही चूल्हे पर खाना बनाते हैं, एक साथ मिलकर रहते हैं और घर परिवार सब एक साथ मिलकर चलाते हैं। आज के युग में एक साथ मिलकर रहना, एक चूल्हे पे खाना बनाना बहुत ही बड़ी बात होती है। तो जिस प्रकार से हम लोग एक साथ मिलकर घर में रहते हैं, मैं उनके साथ सहयोग करके चलती हूँ, उसी हिसाब से मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि अपने वार्ड वासियों को भी, अपने समस्त ग्रामवासियों को भी एक साथ मिलकर एक संगठन में रखकर ही कार्य करूँगी, क्योंकि किसी भी तरक्की पे जाने के लिए एक संगठन एकता होना बहुत ज़रूरी है।
मैडम, आपसे सवाल, चलिए तो आपने सारी चीज़ें बताई सामाजिक तौर पर, वार्ड का विकास किस तरीके से करेंगे? कोई आपके मन में ऐसा विजन है कि वार्ड के विकास के लिए?
आ, सर हाँ जी।
या समस्याएं बताना चाहें।
आ, सर देखो, वार्ड के विकास के लिए हमारे गांव में अक्सर बहुत सारी समस्याएं देखी जाती हैं। आ, जैसे सबसे बड़ी समस्याएं तो कई बार पहले भी बताया गया है कि सुरक्षा को लेकर है। आ, किसी भी गांव में जहां तक भी है कोई भी सीसीटीवी कैमरे वगैरह नज़र नहीं आते हैं। मैं सबसे पहले तो सुरक्षा को लेकर चलूँगी, अपने अपने सभी गांव में, क्षेत्र में जो गांव आते हैं उनमें सीसीटीवी कैमरे का प्रबंध कराऊंगी, ताकि कोई भी अपराध हो वो सभी जनता के सामने हो, सबके सामने आ सके और कोई भी अपराधी अपराध करने से वंचित रह सके। कोई भी अपराध करने से पहले वो ये सोचेगा कि मेरा फेस मैं पकड़ा जाऊंगा या मेरा फेस जनता के सामने आएगा तो वो अपराध कम हो सके।
दूसरा महिलाओं के लिए शिक्षा का बहुत ज़रूरी है आज के युग में। तो शिक्षा के लिए हमारे यहाँ पर स्कूल तो बहुत हैं, लेकिन महाविद्यालय अभी कम नज़र आए हैं। हमारी लड़कियों को बाहर जाना पड़ता है, उसके लिए रास्ता कन्वेंसी का भी सफ़र करना पड़ता है। तो मैं अपने इलाके में जितने भी हमारे क्षेत्र में गांव आ रहे हैं, उन सब के लिए एक महाविद्यालय का आयोजन प्रबंध कराऊंगी, ताकि किसी को शिक्षा को लेकर भी सफ़र नहीं करना पड़े। दूसरा, हमारे यहाँ पर जो अस्पताल हैं, गवर्नमेंट डिस्पेंसरी, उनमें भी थोड़ी कमियां देखी गई हैं, अभी सभी जगह उपलब्ध नहीं है, उनका भी प्रबंध कराऊंगी, ताकि हमारे यहाँ के जो क्षेत्रवासी हैं उनको प्राथमिक चिकित्सा यहीं से उपलब्ध हो सके, कहीं दूर नहीं जाना पड़े। एक समस्या मुझे बहुत ज़्यादा जो दिखाई देती है, हमारे कुछ क्षेत्र के गांव हैं, जैसे पनहेड़ा कला है, महमदपुर है, इन गाँवों में अभी भी सफ़र के लिए कन्वेंसी नहीं है। तो मैं अपने जो केंद्रीय मंत्री जी हैं उनसे प्रार्थना करके अपने इन क्षेत्रवासियों के लिए ट्रांसपोर्ट का भी विकास का कार्य कराऊंगी, ताकि इनको भी कहीं आने जाने में समस्याओं का समाधान, समस्याएं नहीं उठानी पड़े, सुविधाएं उनको मिले। दूसरा एक देखा गया है कि आईटीआई का भी होना चाहिए मेरे हिसाब से, ताकि बच्चे कोई भी कोर्स करके अपना आगे अपने पैरों पे सेल्फ डिपेंड हो सके। एक महिलाओं के लिए सेल्फ डिपेंड होना बहुत ज़रूरी है, तो महिलाओं के लिए भी कोई ना कोई छोटा मोटा कारखाना होना चाहिए, सिलाई शिक्षा केंद्र होना चाहिए, सिलाई सेंटर होना चाहिए, ताकि वो उसके ऊपर करके अपने सेल्फ डिपेंड हो सके। और पानी है, पीने के पानी भी होना चाहिए। आजकल कहीं ना कहीं पानियों के भी दिखाई दिया है, हैंड हैंडपंप होने चाहिए, नलकूप होने चाहिए, ताकि सभी अपने पानी की समस्याओं से समाधान जुटा सकें।
मैडम, आपसे सीधा सवाल कि आप बेहतर उम्मीदवार क्यों हो सकती हैं वार्ड नंबर छः के निवासियों के लिए, इस पर सीधे सीधे आप बताएं, क्योंकि वोट आपको क्यों दिया जाएगा? और भी उम्मीदवार होंगी और महिला सीट है आपकी, तो और उम्मीदवार होंगे, वो भी कहते हैं कि हम शिक्षित हैं, पढ़े लिखे हैं, हम ये विकास कार्य करेंगे, तो आपको क्यों?
आ, सर, मैं ज़्यादा तो कुछ नहीं कहना चाहूँगी, इतना कहना चाहूँगी कि देखो, शिक्षा के क्षेत्र में मैं एक हज़ार जो छात्र हैं उनका भविष्य कार्य कर रही हूँ, उनके भविष्य का निर्माण के लिए कार्य कर रही हूँ, निरंतर प्रयास में रहती हूँ। तो उसी प्रकार से मैं अपने क्षेत्रवासियों के लिए भी निरंतर कार्य पर प्रयास ही करूँगी, उनका विकास ही करूँगी, उनका उज्जवल भविष्य ही तय कराऊंगी।
जी मैडम, कोई अपील अंत में करना चाहेंगे आप वार्ड नंबर छः के लोगों को, क्योंकि चुनाव देखिए बहुत नज़दीक है, बीस बाईस दिन शायद शेष बचे आपके चुनाव में, कोई अपील?
आ, सर, मैं अपनी जनता, भगवान रूपी जनता से यह अपील करना चाहती हूँ कि वो वोट बहुत कीमती होता है, अपने वोट को निस्वार्थ अपनी सूझबूझ से प्रयोग करें, न किसी के दबाव में आकर, ना किसी के लालच में आकर, ना भावनाओं में आकर, ना ही सद्भावनाओं में इमोशनल होकर अपना प्रयोग न करें, अपनी सूझबूझ से करें, ताकि वो अपना एक जो अपना सेवक है अपना अच्छे से चुन सकें, ताकि देश का, समाज का और उनके गांव का विकास हो सके।
जीत जाएंगे आप?
आ, सर देखो, ये तो मेरी जनता बताएंगी, लेकिन मेरा ये दावा है, अपनी जनता को मैं यह भरोसा दिलाती हूँ कि मैं अपना ये पार्षद पद उम्मीदवार का पद निकाल कर दिखाऊंगी और उनको कार्य में संपूर्ण रूप से विकास करके दिखाऊंगी।
चलिए, आपने विस्तार से सुना राजू रचना राजू पनहेड़ा को वार्ड नंबर छः से प्रत्याशी, और हो सकता है आने वाले समय में अगर भाजपा चुनाव लड़ाएगी तो हो सकता है भाजपा से संभावित प्रत्याशी भी ये हो सकते हैं। इन्होंने अपना पूरा विजन मिशन बताया कि हम इस इस तरीके से काम करेंगे आने वाले समय में जब मौका मिल जाता है तो ये अच्छी बात है, इनको शुभकामनाएं। दूसरा, आप सभी दर्शकों से एक अपील कि आप किसी भी प्रभाव में आकर के अपने वोट का इस्तेमाल ना करें। वोट आप अपनी इच्छा से डालें, अपनी मर्जी से डालें, जहाँ भी आपकी इच्छा हो, लेकिन एक वोट आपके पाँच साल के लिए आपके क्षेत्र का दशा और दिशा बदलने का काम करेगा। आप सभी सीधे तौर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।